अब्याम दर्शिकों हर हर महादीव आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है कैसे हैं आप सब मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्त और सुरक्षित होंगे तर्शिकों 12 सितंबर शरात पक्ष की दुतिया दिथी साथ ही में सोंबार का दिन 16 शरात का पहला सोंबार है सोंबार का दिन भगवान शिव को अतिप्रिय होता है यदि आप भी पित्र दोश से मुक्त होना चाहते हैं और भगवान शिव की कृपा पाना चाहते हैं तो पहले इस उमबार पर आप इस उपाय को अवश्य ही करिएगा आपके पित्रजन आपसे प्रसन होंगे साथ ही आपकी हर मनो कामना को पूर्ण करेंगे क्या करना है आपको इस उपाय को आपको प्रदोश काल में करना है सबसे पहले तो एक घी का दीपक आप जलाए मिट्टी का दीपक भी ले सकते हैं या आटे का दीपक भी आप ले सकते हैं उस दीपक को आपको अपने पानी पीने के पानी का जो इस्थान है रसोई घर में पीने के पानी के इस दीपक को जिलाना है शाम के समय और साथ में आपको एक बेल पत्र चाहिए बेल पत्र पर आप चंदन की 108 बिंदियां लगा लें अगर आप चंदन की 108 बिंदि हाथ उंगली से लगाएंगे तो वह समझ में नहीं आएगा कि कितनी हुई तो पूरी दोनों पत्तिवों पर ही चंदन आप अच्छे से लगा ले जो भी चंदन हो आपके पास लाल चंदन, पीला चंदन, सफीर चंदन जो भी हो पूर्ण श्रद्धा के साथ इस उपाई को करें और बीच वाली पत्ति पर आपको शहद लगाना है और फिर इस पत्ति को आ पूर्वजो को द्यान करते हुए इस बेलपत्रों को आप शिवल्ग पर अर्पित करें भगवान शिव आपके हर कस्ट को दूर करेंगे साथ ही आपकी हर मनुकामना को पूर्ण करेंगे इस एक उपाय को आप अवश्य ही करिएगा सोंबार के दिन आपको अवश्य ही लाग प्राप्त होगा श्री शिवाय नमस्तो भ्यम दर्शकों वीडियो पसंद आया तो लाइक करें कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तो भ्यम लिखना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रस करके आल पर क्लिक कर दें श्री शिवाय नमस्तो भ्यम्दर्शकों, हर हर महादेव, ओम नमस्तों